राउल केला स्टिल प्लांट एक्स्टरनाल इलेक्ट्रिकाल जॉब में आज हम हाई टेंशन केबुल रूट को क्यूं स्यांड फिलिंग किया जाता है उसके बारे में जानेंगे तो इस वीडियो को कम्प्लीटली देखिए और देलेक्ट्रिकाल एक्स्ट्रोर आसुतोष इलेक्ट्रिकाल आर्किटेक्चर चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में अल अप्संस को क्लिक कर दिजिए हाइटेंशन अंदरग्राउंड पावार केबुल को ब्रिक्स के माध्यम से रूट प्रोभाइड करने के बाद केबुल को वार्किंग कॉंडिशन में कूल रखने के लिए केबुल रूट और सौराउंडिंग में श्यान्ड प्रोभाइड किया जाता है इस विडियो में HT power cable को bricks के माध्यम से root provide किया गया है और उसी root के अंदर sand को provide किया जा रहा है जिसके बाद root bricks के उपर vertically bricks place करके इस job को complete किया जाएगा तो RSP Township external electrical work के बारे में जानने के लिए आसुतोवस electrical architecture channel को subscribe कर दिजिये और इस विडियो को like कर दिजिये थाइंक्यू